हेलो एवरीवन, जैसे हम सोल्व करते हैं Agronomy test series जिसका पार्ट नंबर सेकंड ईयर रहने वाला है। तो चलो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यार हाँ कि वीडियो को आपको पूरा जरूर देखना है, वीडियो को आपको पूरा जरूर देखना है, क्योंकि यार हाँ इस वीडियो में जितने भी हम क्वेश्चंस को क्लियर करने वाले हैं वो आपकी मोस्ट ट्रस्टेड बुक, वो सभी यार हाँ most trusted book S R Kantwa से लिए जा रहे हैं। इसलिए यार हाँ वीडियो को आपको एंड तक जरूर देखना है, जिससे कि आपको हर एक क्वेश्चन वीडियो के साथ ही क्लियर हो जाए। ठीक है, चलो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो हमारा फर्स्ट लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन था कि सुपर राइस की कल्पना किसने की थी। तो यार हाँ अगर पूछा जाता है सुपर राइस के जो टर्म है ये किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी, तो इसे प्रतिपादित किया गया था जीएस खुश के द्वारा। किसके द्वारा किया गया था? जीएस खुश के द्वारा किया गया था। और अगर आपसे यहाँ पर ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सुपर राइस किसे बोला जाता है, तो याद रखना कि सामान्य किस्मों से, याद रखना कि सामान्य किस्मों से वे किस्में जो याद रखना पच्चीस परसेंट अधिक यील्ड देती है। याद रखना कि जो सामान्य किस्में होती है तो उनसे वे किस्में जो पच्चीस परसेंट अधिक यील्ड देती है उन सभी किस्मों को किसमें रखा गया है? सुपर राइस की श्रेणी में रखा गया है। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। जो पच्चीस परसेंट अधिक यील्ड देती है उन्हें याद रखना सुपर राइस की श्रेणी में रखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि भारत सरकार ने उर्वरक सब्सिडी अर्थात यानी जो फर्टिलाइजर सब्सिडी रखी गई है इसकी शुरुआत कब की गई थी? जल्दी से आपको बताना है। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, एक नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को, एक नवंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को या फिर एक नवंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को। जल्दी से कमेंट करिए जो फर्टिलाइजर सब्सिडी थी इसकी स्टार्टअप कब किया गया था, इसकी शुरुआत कब की गई थी? जल्दी से कमेंट करिए। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, एक नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को, एक नवंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को या फिर दो अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठासी को। जल्दी से कमेंट करिए कब की गई थी फर्टिलाइजर सब्सिडी की शुरुआत या इसका स्टार्टअप कब किया गया था। तो इसकी शुरुआत की गई थी एक नवंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को। कब की गई थी? एक नवंबर उन्नीस सौ सतहत्तर को यार हाँ फर्टिलाइजर सब्सिडी की शुरुआत की गई थी। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। इससे पहले यार कि हमारा जो फर्स्ट लेक्चर था तो उसमें यार हाँ राइस जो कि हमारी एक मेजर क्रॉप थी, तो इससे संबंधित जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उन सभी को क्लियर कर लिया है। अगर आपने वो पार्ट नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन दे दी जाएगी, तो वहाँ से आप पार्ट्स को क्लियर कर सकते हो। इसके साथ साथ यार हाँ कि जो आज की हमारे क्लास रहने वाली है इसमें हम दो मेजर क्रॉप को यार हाँ एक करेंगे हम वीट को, एक करेंगे हम शुगर कैन को। यार हाँ वीट और शुगर कैन से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन सभी को इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है वीट से रिलेटेड। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है सामान्य रोटी वाले गेहूं अर्थात यहाँ कॉमन ब्रेड वीट का वानस्पतिक नाम क्या होता है। तो ये तो आपको पता होगा, एक मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है कि अगर आपसे पूछा जाता है ब्रेड वीट के बारे में तो इसका जो बॉटनिकल नेम होता है क्या होता है? ट्रिटिकम एस्टिवम होता है। क्या होता है? ट्रिटिकम एस्टिवम होता है, जो कि क्या होती है यार एक हेक्साप्लोइड वेराइटी होती है। क्या होती है? एक हेक्साप्लोइड वेराइटी होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारतीय बौना गेहूं अर्थात इंडियन ड्वार्फ वीट क्या होता है। अर्थात यार हाँ आपको उसका बॉटनिकल नेम बताना है। ट्रिटिकम ड्यूरम होता है, ट्रिटिकम एस्टिवम होता है, ट्रिटिकम स्फेरोकोकम होता है या फिर ट्रिटिकम स्पेल्टा होता है। जल्दी से बताइए कि इंडियन ड्वार्फ वीट कौन सा होता है। ट्रिटिकम ड्यूरम होता है, ट्रिटिकम एस्टिवम होता है, ट्रिटिकम स्फेरोकोकम होता है या फिर स्पेल्टा होता है। जल्दी से कमेंट करिए कि इंडियन ड्वार्फ वीट कौन सा होता है। तो यार हाँ जो स्फेरोकोकम होता है, ट्रिटिकम स्फेरोकोकम होता है, तो इसी को यार हाँ इंडियन ड्वार्फ वीट के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? इंडियन ड्वार्फ वीट के नाम से ट्रिटिकम स्फेरोकोकम को जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्न में से गलत युग्म को चुनिए। तो जल्दी से पहचानिए कि गलत युग्म कौन सा है। अर्थात यार एमर गेहूं को ट्रिटिकम डाइकोकम के नाम से जाना जाता है, मैक्रोनी गेहूं को ट्रिटिकम ड्यूरम के नाम से जाना जाता है, मैक्सिकन गेहूं को ट्रिटिकम एस्टिवम के नाम से जाना जाता है और भारतीय ड्वार्फ गेहूं को ट्रिटिकम वल्गेर के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन हमने जैसे कि पिछला क्वेश्चन क्लियर किया है कि अगर आपसे पूछा जाता है इंडियन ड्वार्फ वीट के बारे में, तो यार हाँ इंडियन जो ड्वार्फ वीट होता है तो इसका बॉटनिकल नेम क्या होता है? इस ट्रिटिकम स्फेरोकोकम होता है। क्या होता है? ट्रिटिकम स्फेरोकोकम होता है। और यहाँ पर आपको दे रखा है वल्गेर, तो ये गलत युग्म है, अर्थात यार हाँ ये आपका राइट आंसर माना जाएगा फोर्टी क्वेश्चन का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि गेहूँ का ओरिजिन प्लेस किसे माना गया है? दक्षिणी अमेरिका को, मध्य एशिया को, दक्षिणी पूर्वी एशिया को या फिर यूरोप को। जल्दी से कमेंट करिए कि जो ओरिजिन प्लेस होता है गेहूं का वो कौन सा माना गया है, दक्षिणी अमेरिका को, मध्य एशिया को, दक्षिणी पूर्वी एशिया को या फिर यूरोप को। जल्दी से कमेंट करिए कि ओरिजिन प्लेस क्या होता है। तो याद रखना अगर पूछा जाता है गेहूं का तो इसका जो ओरिजिन प्लेस होता है क्या होता है? दक्षिणी पश्चिमी एशिया होता है। क्या होता है? दक्षिणी पश्चिमी एशिया। यहाँ पर पूर्वी दे रखा है, अर्थात ये राइट आंसर आपका नहीं हो सकता, ये रॉन्ग ऑप्शन आपका। तो याद रखना अगर पूछा जाता है यहाँ पर अगर आपको ऑप्शन दे रखा है दक्षिणी पश्चिमी एशिया का तो वो राइट आता है, लेकिन यहाँ पर वो नहीं दे रखा है तब आपका राइट आंसर किसे माना जाएगा? मध्य एशिया को। ठीक है, दक्षिणी पश्चिमी एशिया अगर आपको ऑप्शन में नहीं देखने को मिल रहा है तब आपका राइट आंसर माना जाएगा मध्य एशिया टर्की को। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि सामान्य रोटी वाली गेहूं अर्थात यहाँ का कॉमन ब्रेड वीट, इसमें गुणसूत्र आपको दे रखे हैं टू एन बराबर फोर्टी टू। कितने दे रखे हैं? टू एन बराबर फोर्टी टू। और यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि जो कॉमन ब्रेड वीट होता है ये क्या होता है? डिप्लॉयड होता है, टेट्राप्लॉइड होता है, हेक्साप्लॉइड होता है या फिर ट्राइप्लॉइड होता है। जल्दी से आपको कमेंट करना है कि कॉमन ब्रेड वीट क्या होता है, डिप्लॉइड होता है, टेट्राप्लॉइड होता है, हेक्साप्लॉइड होता है या फिर ट्राइप्लॉइड होता है। जल्दी से कमेंट करिए कि कॉमन ब्रेड वीट क्या होता है। द्विगुणित होता है, चतुर्गुणित होता है, षष्ठगुणित होता है या फिर त्रिगुणित होता है। तो यार हाँ अगर बात कीजिए कॉमन ब्रेड वीट की तो क्या होता है? टू एन बराबर फोर्टी टू। ठीक है, क्रोमोसोम से भी आप समझ सकते हो क्या होती है, एक हेक्साप्लॉइड वेराइटी होती है। क्योंकि यार हाँ अगर बात की जाए चतुर्गुणित की तो जितना यानी जो टेट्राप्लॉइड जितनी भी वेराइटीज़ है उनमें यार हाँ गुणसूत्र कितने होते हैं? ट्वेंटी एट होते हैं। कितने होते हैं? ट्वेंटी एट होते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं इस क्वेश्चन के बेस पर। तो यार हाँ अगर बात की जाए हेक्साप्लॉइड वेराइटीज़ की, ठीक है, हेक्साप्लॉइड स्पीसीज की अगर बात की जाए तो कौन कौन सी होती है? एक होती है सामान्य रोटी वाला गेहूँ अर्थात कॉमन ब्रेड वीट, और एक होता है भारतीय बोना गेहूँ। कौन कौन सी होते हैं यार हाँ हेक्साप्लॉइड की अगर बात की जाए तो हेक्साप्लॉइड होते हैं सामान्य रोटी वाला गेहूँ अर्थात कॉमन ब्रेड वीट, और एक होता है इंडियन ड्वार्फ वीट। दोनों में यार हाँ क्रोमोसोम कितने होते हैं? फोर्टी टू होते हैं। अगर बात करते हैं टेट्राप्लॉइड की तो टेट्राप्लॉइड होते हैं यार हाँ एमर गेहूँ और मैक्रोनी गेहूँ। ठीक है, ये दोनों क्या होते हैं? टेट्राप्लॉइड होते हैं और इनमें क्रोमोसोम होते हैं फोर्टी टू यानी ट्वेंटी एट। कितने होते हैं? ट्वेंटी एट होते हैं। ठीक है, टेट्राप्लॉइड कौन से होते हैं? एमर गेहूँ और मैक्रोनी गेहूँ। अगर बात की जाए हेक्साप्लॉइड की तो हेक्साप्लॉइड होते हैं सामान्य रोटी वाले गेहूँ और एक होता है इंडियन ड्वार्फ वीट, और दोनों में क्रोमोसोम नंबर कितने होते हैं?
42 होते हैं। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैक्सिकन बोना गेहूं अर्थात ड्वार्फ वीट भारत में किसके द्वारा लाया गया था? जल्दी से बताइए कि जो ड्वार्फ वीट है इसको भारत में किसके द्वारा लाया गया था? डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग के द्वारा, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन के द्वारा, डॉक्टर सी सुब्रमण्यम के द्वारा या फिर डॉक्टर बी पी पाल के द्वारा। जल्दी से बताइए कि जो ड्वार्फ वीट है इसको किसके द्वारा भारत में लाया गया था? डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग के द्वारा, एम एस स्वामीनाथन के द्वारा, सुब्रमण्यम के द्वारा या फिर बी पी पाल के द्वारा। जल्दी से कमेंट करिए कि ड्वार्फ वीट को भारत में किसके द्वारा लाया गया था। तो यार हाँ, अगर बात की जाती है ड्वार्फ वीट की तो इसे भारत में लाया गया था डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग के द्वारा। किसके द्वारा लाया गया था? डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग के द्वारा लाया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि एक अच्छा क्वेश्चन है यार। हाँ, इन दोनों में आप कंफ्यूज हो सकते हो। तो यार हाँ, अगर बात की जाए पहले के डाटा के अकॉर्डिंग, इसको बाद में क्लियर करेंगे, पहले क्वेश्चन को क्लियर कर लेते हैं कि विश्व में गेहूं का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल रखने वाला देश कौन सा है। ठीक है, यहाँ पर आपसे पूछा गया एरिया के बारे में, तो याद रखना कि अगर बात करते हैं पहले के डाटा के अकॉर्डिंग तो फर्स्ट स्थान पर याद रखना, फर्स्ट यानी क्षेत्रफल और उत्पादन दोनों में ही कौन सा फर्स्ट स्थान रखता था? चाइना। ठीक है, लेकिन अगर बात करते हैं करंटली डाटा के बेस पर तो यार हाँ, विश्व में अगर बात की जाए गेहूँ के सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल तो क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा होता है भारत का। ठीक है, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका माना गया है? भारत का। लेकिन अगर बात की जाए उत्पादन में तो उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन सा होता है? चाइना आता है। ठीक है, जो गेहूं होता है तो इसके सर्वाधिक जो विश्व में सर्वाधिक क्षेत्रफल है तो कहाँ पर है? भारत में है। लेकिन अगर बात की जाए उत्पादन अर्थात प्रोडक्शन के बारे में तब यार हाँ प्रोडक्शन में फर्स्ट स्थान किसका है? चाइना का है। और अगर बात की जाए भारत का तो प्रोडक्शन में यार हाँ भारत का द्वितीय स्थान है। ठीक है, दोनों क्वेश्चन क्लियर हुए। दोनों क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि विश्व में गेहूं का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल रखने वाला देश कौन सा है? भारत है। अगर बात की जाए विश्व में गेहूं के उत्पादन में द्वितीय स्थान पर किस देश का है, अर्थात फर्स्ट स्थान किसका है? चाइना का है। तो हमने अभी बताया कि यार हाँ क्षेत्रफल में अगर पूछा है तो फर्स्ट स्थान पर आता है भारत, और अगर बात की जाए उत्पादन में तो उत्पादन में यार हाँ भारत का कौन सा स्थान है? सेकंड स्थान है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं
कि गेहूं की प्रथम किस्म जो कि कम लंबाई, लॉजिंग रेजिस्टेंस व अधिक उपज देने वाली थी, उसका नाम बताइए। जल्दी से बताइए कि ऐसी कौन सी किस्म थी कम लंबाई वाली, लॉजिंग रेजिस्टेंस वाली और अधिक उपज देने वाली। नोरिन टेन थी, डीजीओ थी, लर्मा रोजो सिक्सटी फोर ए थी या फिर सोनेरा चौंसठ थी। जल्दी से बताइए कि कम लंबाई, लॉजिंग रेजिस्टेंस और अधिक यील्ड कौन सी फसल का था, अर्थात कौन सी ऐसी किस्म है जिसके यहाँ कम लंबाई होती है, लॉजिंग रेजिस्टेंस होती है और अधिक उपज दी जाती है। डीजी होती है, नोरिन टेन होती है, लर्मा रोजो सिक्सटी फोर ए होता है या फिर सोनेरा चौंसठ होता है। तो यार हाँ अगर बात की जाती है ऐसी किस्म के बारे में तब आपका राइट आंसर आ जाएगा नोरिन टेन, क्योंकि यार हाँ नोरिन टेन क्या होती है? कम लंबाई वाली होती है, लॉजिंग रेजिस्टेंस फसल होती है और अधिक यील्ड वाली फसल होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि अच्छे प्रकार से गेहूं का दाना भरने के लिए तापमान की आवश्यकता कितनी होती है, अर्थात यहाँ पर आपसे पूछा गया ऑप्टिमम टेम्परेचर रिक्वायरमेंट कितनी होती है, तो कितनी होती है जल्दी से कमेंट करिए। बीस से पच्चीस डिग्री, बीस से तेईस डिग्री, तेईस से पच्चीस या फिर सोलह से बीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की रिक्वायरमेंट होती है। जल्दी से बताइए कि गेहूं के दाने भरने के लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट कितनी होती है, बीस से पच्चीस, बीस से तेईस, तेईस से पच्चीस या फिर सोलह से बीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। तो यार हाँ, अगर बात करते हैं गेहूं के दाना भरने के लिए तो इसके लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर रखा जाता है तेईस से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि गेहूँ का पुष्पक्रम क्या कहलाता है, अर्थात यार हाँ गेहूं का जो इन्फ्लोरेंस होता है उसे किस नाम से जाना जाता है। यार हाँ एक मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है, तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना है कि गेहूं का इन्फ्लोरेंस किस नाम से जाना जाता है। जल्दी से आप कमेंट करिए, ईयर के नाम से, रेशम के नाम से, पेनिकल के नाम से या फिर अम्बेल के नाम से। जल्दी से बताइए कि गेहूँ का जो इन्फ्लोरेंस होता है तो उसे किस नाम से जाना जाता है, ईयर के नाम से, रेशम के नाम से, पेनिकल के नाम से या फिर अम्बेल के नाम से। तो यार हाँ अगर आपसे पूछा था इन्फ्लोरेंस के बारे में तो गेहूँ का जो इन्फ्लोरेंस होता है उसे बोला जाता है ईयर या बाली। किस नाम से जाना जाता है, ईयर, बाली। इसके साथ साथ आपको यार स्पेडिक्स भी देखने को मिल सकता है। ठीक है, स्पेडिक्स भी बोला जाता है, ईयर भी बोला जाता है और बाली भी देखने को मिलता है। स्पेडिक्स नहीं होता है बल्कि स्पाइक होता है। क्या होता है, स्पाइक होता है। स्पेडिक्स मुख्यतः यार हाँ केले का इन्फ्लोरेंस होता है। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ था कि अगर पूछा जाता है यार स्पेडिक्स तो स्पेडिक्स होता है केले का इन्फ्लोरेंस। किसका होता है, केले का इन्फ्लोरेंस बोला जाता है स्पेडिक्स। और अगर बात की जाए गेहूँ के इन्फ्लोरेंस की तो इसका होता है स्पाइक। क्या होता है, स्पाइक, ईयर या फिर बाली। ठीक है, गेहूं का पुष्पक्रम होता है स्पाइक, ईयर या बाली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गेहूं की उचित बीज दर अर्थात किलोग्राम प्रति हेक्टेयर में बताइए। जल्दी से आपको बतानी है सीड रेट क्या होती है, गेहूं की सीड रेट क्या रखी जाती है किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। पचास रखी जाती है, पचहत्तर रखी जाती है, सौ किलोग्राम रखी जाती है, फिर एक सौ पच्चीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर रखी जाती है। जल्दी से बताइए कि सीड रेट क्या होती है गेहूं की। तो ये तो आपको पता होगा यार, हाँ कितनी रखी जाती है, सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। कितनी होती है गेहूं की जो सीड रेट होती है ये होती है सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि गेहूं की फसल जो 50 क्विंटल, यार हाँ कि गेहूं की फसल जो 50 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उत्पादन देती है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की क्रम से कितनी मात्रा भूमि से उद्गृत अर्थात रिमूव करती है। अर्थात यार यहाँ पर आपसे पूछा एनपीके की मात्रा और वो भी रिमूव करती है, तो कितना होता है यार इसके लिए रिक्वायरमेंट होता है सौ से डेढ़ सौ। डायरेक्ट आपको एक मात्रा याद रखनी है नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन कितनी होती है, सौ से डेढ़ सौ किलोग्राम। कितनी होती है, सौ से डेढ़ सौ किलोग्राम। तो इस पॉइंट से आप क्लियर कर सकते हो। तो यार हाँ एक फर्स्ट ऑप्शन आपका सौ से डेढ़ सौ किलोग्राम, अर्थात इसका राइट आंसर कौन सा है, सौ से डेढ़ सौ किलोग्राम एन। फास्फोरस की अगर बात करते हैं सत्तर से अस्सी, और अगर बात करते हैं पोटास की तो इसको रिक्वायरमेंट होती है एक सौ पच्चीस से एक सौ पचास किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी पे बेस्ड क्वेश्चन है कि अगर आपसे पूछा जाता है सामान्यतः गेहूं की फसल में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की रिकमेंडेशन कितनी होती है, अर्थात रिकमेंडेड जो डोज होती है उसकी मात्रा यहाँ पर पूछी गई है, तो कितनी होती है यार हाँ थोड़ी सी कमा लीजिए कि अगर ज़्यादा यील्ड देती है तो उसको ज़्यादा दिया जाता है एनपीके की मात्रा, और अगर मान लीजिए थोड़ा कम दे रही है तो उसके थोड़ा सा कम कर लीजिए, अर्थात यार हाँ सौ से डेढ़ सौ किलोग्राम है, अर्थात इससे आप थोड़ा सा कम कर लीजिए, कितना होता है एक सौ बीस, साठ और तीस, कितना दिया जाएगा यार हाँ एनपी का जो रेशियो होता है ये होता है एक सौ बीस, साठ और तीस।
ठीक है, इसकी रिकमेंडेड डोज मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि डीएपी में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की मात्रा पाई जाती है। जल्दी से आपको बताना है कि डीएपी अर्थात डाई अमोनियम फास्फेट में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की मात्रा क्या होती है। जल्दी से बताइए कितनी होती है। छियालीस अठारह जीरो, अठारह छियालीस जीरो, जीरो अठारह छियालीस, जीरो छियालीस अठारह। जल्दी से बताइए कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। सबसे पहले आपको बताना है नाइट्रोजन, उसके बाद में आपको बताना है फास्फोरस और उसके बाद में बताना है पोटास की मात्रा। जल्दी से कमेंट करिए कौन सा कमेंट अर्थात कौन सा ऑप्शन आपका राइट आंसर माना जाएगा। तो यार अगर बात की जाती है डीएपी अर्थात डाई अमोनियम फास्फेट में जो नाइट्रोजन, तो ये होता है कितना होता है 18%। ठीक है, डीएपी में होता है जो नाइट्रोजन होता है ये होता है 18%। अगर बात करते हैं फास्फोरस की तो फास्फोरस होता है 46% और अगर बात करते हैं पोटास की तो पोटास होता है केवल और केवल 0%। ठीक है, अगर बात की जाए नाइट्रोजन की तो नाइट्रोजन होता है अट्ठारह परसेंट, फास्फोरस की अगर बात करते हैं फास्फोरस होता है फोर्टी सिक्स परसेंट और पोटास होता है जीरो परसेंट। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि धान में नाइट्रोजन उर्वरक उपयोग क्षमता किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है। अर्थात यार यहाँ पर आपसे पूछा गया नाइट्रोजन उर्वरक, ठीक है, जो नाइट्रोजन उर्वरक दिए जाते हैं तो उसकी उपयोग क्षमता किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है। जल्दी से आप बताएंगे, सल्फर कोटेड यूरिया के द्वारा, यूरिया सुपर ग्रेनुलेंस के द्वारा, या फिर नील हरित शैवाल के द्वारा, या फिर ए बी दोनों के द्वारा। जल्दी से आपको बताना है कि जो नाइट्रोजन उर्वरक होती है तो इसकी क्षमता अर्थात उपयोग क्षमता किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है, सल्फर कोटेड यूरिया के द्वारा, यूरिया सुपर ग्रेनुलेंस के द्वारा, या फिर नील हरित शैवाल के द्वारा। और आपका लास्ट आंसर है ए और बी दोनों। तो जल्दी से बताइए कौन सा आपका राइट आंसर माना जाएगा। तो यार ए व बी दोनों राइट आंसर कौन सा है, ए व बी दोनों, क्योंकि अगर नाइट्रोजन उर्वरक है तो इसकी क्षमता यार सल्फर कोटेड यूरिया के द्वारा और यूरिया सुपर ग्रेनुलेंस दोनों के द्वारा ही बढ़ाई जा सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि यार एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है कि किसके मध्य संकरण अर्थात किसके मध्य क्रॉस करने पर ट्रिटिकल को प्राप्त किया गया था। तो इसकी हमने एक शॉर्ट ट्रिक भी बताई थी यार, गराती। क्या थी हमारी शॉर्ट ट्रिक? गराती। अर्थात यार जो ट्रिटिकल होता है यहाँ पर ती का मतलब होता है ट्रिटिकल, ठीक है, और गरा का मतलब होता है गेहूं इंटू राई, ठीक है, गराती मतलब गेहूं इंटू राई के करने पर याद रखना ट्रिटिकल को प्राप्त किया गया था। इस शॉर्ट ट्रिक को डायरेक्ट याद रखना, ये गराती क्या है शॉर्ट ट्रिक, गराती, अर्थात गेहूं इंटू राई की क्रॉस करने पर ट्रिटिकल को प्राप्त किया गया था। अर्थात इसका फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट आंसर आ जाएगा, गेहूं इंटू राई के क्रॉस करने पर ट्रिटिकल को प्राप्त किया गया था। ठीक है, इसके साथ साथ याद रखना ट्रिटिकल से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि फर्स्ट मानव मेड अर्थात यार मानव निर्मित प्रथम फसल कौन थी, तो कौन सी थी यार ट्रिटिकल, ठीक है, जिसे यार गेहूं इंटू राई के क्रॉस से तैयार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन के बात करते हैं फेलेरिस माइनर। फेलेरिस माइनर किस कुल से संबंधित है, तो जल्दी से बताइए। फेलेरिस माइनर जिसे गेहूं का मामा गुल्ली डंडा के नाम से जाना जाता है, तो इसका कुल कौन सा होता है, तो ये मुख्यतः यार हाँ किसमें लगता है, गेहूं में लगता है, अर्थात तो इसकी फैमिली भी कौन सी होगी, सेम फैमिली से बिलोंग करता है, तो कौन सी होती है, गेहूं की होती है ग्रेमनी, अर्थात यार हाँ फेलेरिस माइनर, तो इसकी फैमिली कौन सी होती है, ग्रेमनी या पोइसी होती है। ठीक है, ग्रेमनी को ही पोइसी के नाम से जाना जाता है। जो फेलेरिस माइनर होता है गुल्ली का डंडा होता है, गेहूं का मामा होता है, तो इसका कुल भी कौन सा होता है, ग्रेमनी या पोइसी होता है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि अमोनिकल उर्वरकों को किस जोन में स्थापित करने से नाइट्रोजन का ह्रास से बचाया जा सकता है। याद रखना यहाँ पर आपको पूछना है कि अमोनिया नाइट्रोजन, ठीक है, अमोनिया के रूप में जो नाइट्रोजन का प्रयोग करते हैं वो किस जोन में किया जाता है। यहाँ पर आपसे पूछा है कि जोन के बारे में, तो हम किस जोन में देंगे जिससे कि नाइट्रोजन का ह्रास कम से कम किया जा सके। तो यार हाँ, अगर बात की जाए नाइट्रेट की, तो नाइट्रेट को दिया जाता है ऑक्सीडाइज जोन में। किसमें दिया जाता है यार हाँ, जो नाइट्रेट दिया जाता है नाइट्रेट रूप में, तो इसका प्रयोग किया जाता है मुख्यतः यार हाँ ऑक्सीडाइज जोन में। और अगर बात की जाए अमोनिया के रूप में, ठीक है, जब आप नाइट्रोजन का प्रयोग अमोनिया के रूप में करते हो तब इसको अप्लाई करोगे आप रिड्यूस जोन में। कब करोगे यार हाँ, कहाँ पर इसका प्रयोग करोगे, किस जोन में इसका प्रयोग करोगे, तो यार हाँ अगर पूछा जाता है अमोनिया के रूप में तो अमोनिया का प्रयोग करते हैं हम रिड्यूस जोन में। और अगर बात की जाए नाइट्रेट के रूप में तो नाइट्रेट का प्रयोग करते हैं हम ऑक्सीडाइज जोन में। ठीक है, दोनों को एक और बार देख लीजिए कि अगर आपसे पूछा जाता है अमोनिया के रूप में जब नाइट्रोजन का प्रयोग किया जाता है तब इसको किस जोन में दिया जाता है, तब यार हाँ इसे दिया जाता है रिड्यूस्ड जोन में। और जब यार हाँ नाइट्रोजन का प्रयोग नाइट्रेट के रूप में किया जाता है तब इसको दिया जाता है ऑक्सीडाइज जोन में दिया जाता है। और अगर इसकी बात करते हैं यार हाँ जो अमोनिया दिया जाता है इसका एग्जाम्पल की अगर बात करते हैं तो यार हाँ हमारी जो धान फसल है, ठीक है, जो कि एक मेजर क्रॉप होती है, तो इसमें यार हाँ जो धान अर्थात धान में जो नाइट्रोजन दिया जाता है ये दिया जाता है अमोनिया के रूप में, और किस जोन में दिया जाता है, रिड्यूस्ड जोन में दिया जाता है। ठीक है, सभी पॉइंट क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि हरित क्रांति किन फसलों में सबसे ज़्यादा फसल रही है, अर्थात सफल रही है हरित क्रांति, ग्रीन रिवोल्यूशन सबसे ज़्यादा यार कौन सी फसलों का योगदान रहा था ग्रीन रिवोल्यूशन में। जल्दी से आपको बताना है, गेहूं आलू, गेहूं चावल, चाय कॉफ़ी या फिर जो चावल। जल्दी से कमेंट करिए कि हरित क्रांति में सबसे ज़्यादा किन फसलों के द्वारा योगदान दिया गया था, गेहूँ चावल के द्वारा, गेहूँ चावल के द्वारा, चाय कॉफ़ी के द्वारा या फिर जौ या चावल के द्वारा। जल्दी से बताइए कि हरित क्रांति में किन फसलों का सबसे ज़्यादा योगदान था। तो इसका राइट आंसर आएगा गेहूं और चावल। किससे यार याद रखना तो जो गेहूं और चावल इनकी दोनों की ड्वार्फ वेराइटी का सबसे ज़्यादा योगदान याद रखना हरित क्रांति में था। ठीक है, हरित क्रांति कब चली थी, उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ के मध्य चली थी। और अगर बात की जाए हरित क्रांति जो वर्ड दिया गया था ये दिया गया था विलियम्स गोड के द्वारा। ठीक है, हरित क्रांति अर्थात यार ग्रीन रिवोल्यूशन जो वर्ड दिया गया था ये दिया गया था विलियम्स गोड के द्वारा। ठीक है, सभी पॉइंट क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि खाद्यान्न, अब इस थोड़ा सा डाटा ये करंट डाटा नहीं है इसलिए इसे छोड़ देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आपको विशेष ध्यान रखना है। एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि धान की फसल में अकोइची रोग किसकी विशाल होता है, अर्थात किसकी टॉक्सिटी के कारण होती है। ठीक है, जल्दी से बताइए कि अकोइची डिजीज है धान में तो ये किसकी टॉक्सिटी के कारण होती है, जस्ते की टॉक्सिटी है, लोहा, फास्फोरस या हाइड्रोजन सल्फाइड की टॉक्सिटी होती है। जल्दी से बताइए अकोइची रोग किसके कारण होता है, जस्ते की, लोहा की, फास्फोरस की या फिर हाइड्रोजन सल्फाइड की टॉक्सिटी कारण होती है। तो यार रखना अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है धान की फसल में अकोइची रोग, तो अकोइची रोग होता है हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण। किसके द्वारा होता है, हाइड्रोजन सल्फाइड की टॉक्सिटी कारण होता है। और अगर बात करते हैं इसके केमिकल नाम की, तो इसका केमिकल नाम अर्थात इसका जो साइन होता है हाइड्रोजन सल्फाइड का वो क्या होता है, एच टू एस। क्या होता है, एच टू एस होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की पीएच मान चार पर किस फास्फोरस आयन की प्रधानता अर्थात प्रोडोमिनेंट होती है, जल्दी से बताइए। तो इसे डायरेक्ट क्लियर कर लीजिए कि अगर मान लीजिए यार हम पीएच का जब मान चार होता है तो फास्फोरस आयन की अर्थात किस फॉर्म की सबसे ज़्यादा अवेलेबिलिटी होती है, तो होती है H two P O four minus की। किसकी होती है? H two P O four minus की होती है। इसके साथ साथ रखना कि जो फास्फोरस आयन होता है तो इससे संबंधित एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि फास्फोरस की सबसे ज़्यादा अवेलेबिलिटी किस पीएच मान पर होती है। याद रखना कि फास्फोरस आयन होता है तो इसकी सबसे ज़्यादा उपलब्धता अर्थात यार अवेलेबिलिटी होती है तो ये किस पीएच पर होती है, तो कितने पर होती है? न्यूट्रल अवस्था पर। यार हाँ जब पीएच न्यूट्रल होता है अर्थात यार छः से सात के मध्य होता है तब फास्फोरस आयन की सबसे ज़्यादा अवेलेबिलिटी या उपलब्धता होती है। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि गेहूं में प्रथम सिंचाई किस अवस्था पर देनी चाहिए। तो एक मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, कई बार हमने इसे क्लियर कर लिया है कि अगर आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है गेहूं में प्रथम सिंचाई तो की जाती है सीआरआई अवस्था पर। किस पर की जाती है? सीआरआई अवस्था पर, जो कि इक्कीस दिन बाद में निकलती है। और अगर बात की जाए इसकी फुल फॉर्म की तो इसकी फुल फॉर्म होती है क्या होती है? क्राउन रूट इनिशिएशन। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? क्राउन रूट इनिशिएशन होती है। और सबसे पहले इसे देखा गया था बी एल भारद्वाज के द्वारा। किसके द्वारा दिया गया था? बी एल भारद्वाज के द्वारा सबसे पहले इसे देखा गया था। ठीक है, सभी पॉइंट क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि गेहूं में किसका उपयोग से फैलेरिस माइनर का नियंत्रण संभव है। अर्थात यार फैलेरिस माइनर का अर्थात गेहूं का डंडा का आपको नियंत्रण करना है, तब आप किस केमिकल का प्रयोग करते हो? जल्दी से आप कमेंट करोगे। टू फोर डी का प्रयोग करेंगे फैलेरिस माइनर को कंट्रोल करने के लिए, आइसोप्रोट्रोयान का प्रयोग करेंगे, एट्राजिन का प्रयोग करेंगे या फिर ग्रेमेक्सोन का प्रयोग करते हैं। जल्दी से बताएंगे कि फैलेरिस माइनर का कंट्रोल आप किसके द्वारा करोगे? टू फोर डी के द्वारा, आइसोप्रोट्रोयान के द्वारा, एट्राजिन के द्वारा या फिर ग्रेमेक्सोन के द्वारा। जल्दी से कमेंट करिए किसके द्वारा आप फैलेरिस माइनर का कंट्रोल करोगे। तो यार हाँ, अगर बात की जाती है फैलेरिस माइनर का तो इसका कंट्रोल किया जाता है आइसोप्रोटोयान के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? आइसोप्रोटोयान के द्वारा की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि यार एक मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन कई बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है कि जो फैलेरिस माइनर होता है, ठीक है, जो फैलेरिस माइनर होता है तो हज़ार दानों का वजन अर्थात हज़ार दानों का वजन क्या कहलाता है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। तो इसका टेस्ट वेट क्या होता है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे यहाँ भी ऐसे भी पूछा जा सकता था कि जो फैलेरिस माइनर होता है, गेहूं का मामा होता है, गुल्ली डंडा होता है, तो इसका जो टेस्ट वेट होता है वो कितना होता है। ठीक है, अगर बात की जाए हज़ार दानों का वजन तो हज़ार दानों का वजन होता है टेस्ट वेट और सौ सीड का वजन, ठीक है, सौ दानों का वजन क्या होता है, सीड इंडेक्स होता है। ठीक है, इन दोनों टर्म को याद रखना कि अगर पूछा जाता है हज़ार दानों का वजन तो हज़ार दानों का वजन होता है टेस्ट वेट, और अगर बात की जाए सौ सीड का तो सौ सीड का जो वजन होता है उसे बोला जाता है सीड इंडेक्स। तो अब क्वेश्चन पर आइए, तो यार यहाँ पर आपसे पूछा गया फैलेरिस माइनर के हज़ार दानों का वजन होता है ग्राम, कितना होता है, कितना ग्राम होता है फैलेरिस माइनर के हज़ार दानों का वजन। तो जल्दी से कमेंट करिए कितना होता है, दो होता है, चार होता है, बाईस होता है या फिर चालीस होता है। जल्दी से कमेंट करिए कि हज़ार दानों का वजन कितना होता है फैलेरिस माइनर का, दो होता है, चार होता है, बाईस होता है या फिर चालीस ग्राम होता है। जल्दी से बताइए कौन सा आपका राइट आंसर मान जाएगा।
तो यार हाँ, अगर पूछा जाता है फेलिडिस माइनर का, तो फेलिडिस माइनर का जो टेस्ट वेट होता है, हज़ार दानों का जो वजन होता है, ये होता है केवल और केवल दो ग्राम। कितना होता है? केवल और केवल दो ग्राम। और यहाँ पर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा था गेहूं का, तो गेहूं का जो टेस्ट वेट होता है, अर्थात यार हाँ गेहूं के हज़ार दानों का जो वजन होता है वो होता है चालीस ग्राम। कितना होता है? चालीस ग्राम। ठीक है, गेहूं का होता है चालीस। और अगर बात की जाए आपसे फेलिडिस माइनर की, तो फेलिडिस माइनर का जो टेस्ट वेट होता है ये होता है दो ग्राम। ठीक है, सभी पॉइंट क्लियर हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि गेहूं अनुसंधान निदेशालय कहाँ पर स्थित है। यार हाँ, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है, जिनको भी यार हाँ हाईलाइट किया जाता है, जिन क्वेश्चन को हाईलाइट किया जाता है उनका आपको विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि यार हाँ ये क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे पूछा गया गेहूँ अनुसंधान निदेशालय अर्थात डब्ल्यू डी आर कहाँ पर स्थित है। जल्दी से बताइए, हैदराबाद में स्थित है, नई दिल्ली में स्थित है, करनाल में स्थित है या फिर बीकानेर में स्थित है। जल्दी से बताइए कि गेहूं अनुसंधान निदेशालय कहाँ पर स्थित है, हैदराबाद में, नई दिल्ली में, करनाल में या फिर बीकानेर में स्थित है। जल्दी से बताइए कि डब्ल्यू आर कहाँ पर स्थित है। जल्दी से बताइए, हैदराबाद में, नई दिल्ली में, करनाल में या फिर बीकानेर में। तो यार हाँ, अगर आपसे पूछा जाता है गेहूं अनुसंधान निदेशालय के बारे में, तो ये स्थित है करनाल में। कहाँ पर स्थित है? करनाल में। और करनाल कहाँ पर पड़ता है? हरियाणा में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट लेक्चर है ये कंप्लीट हो चुका है कि हमारे वीट क्रॉप, जो कि हमारे मेजर क्रॉप थी यार, हम वीट से रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उन सभी को हमने क्लियर कर लिया है। अब हम बात करते हैं शुगर केन से संबंधित जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन सभी के बारे में यहाँ पर हम थोड़ा सा डिटेल में सोल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन आपका बनता है कि नोबल कैन का वैज्ञानिक नाम क्या होता है। नोबल कैन का आपको पूछ रहा है बोटनिकल नेम, तो ये तो आपको पता होगा। जल्दी से बताइए कि नोबल कैन का जो बोटनिकल नेम होता है क्या होता है। सेकेरम ऑफिसिनेरम होता है, सेकेरम स्पॉन्टेनियम होता है, सेकेरम बारबेरी होता है या फिर सेकेरम साइनेंसिस होता है। जल्दी से बताइए कि नोबल कैन का जो बोटनिकल नेम होता है ये क्या होता है। जल्दी से बताइए कि Saccharum officinarum, Saccharum spontaneum, Saccharum barberi या फिर होता है सेकेरम साइनेंस। तो यार अगर आपसे पूछा जाता है नोबल केन के बारे में, तो नोबल केन का बॉटनिकल नेम क्या होता है? सेक्रम ऑफिसिनेरम होता है। क्या होता है? साइंटिफिक नेम क्या होता है इसका? सेक्रम ऑफिसिनेरम होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के बात करते हैं कि सेकिरम ऑफिसिनेरम का उद्गम स्थान किसे माना जाता है, अर्थात यार हाँ इसका ओरिजिन प्लेस आपसे पूछा गया है। तो जल्दी से बताइए कि जो गन्ने का ओरिजिन प्लेस किसे माना गया है? न्यूगिनी को माना गया है, भारत को माना गया है, इंडोनेशिया को माना गया है, फिर चाइना को माना गया है। जल्दी से बताइए कि गन्ने का उत्पादी स्थान अर्थात ओरिजिन प्लेस किसे माना गया है? न्यूगिनी को माना गया है, भारत को माना गया है, इंडोनेशिया को माना गया है, फिर चीन को माना गया है। जल्दी से कमेंट करिए कि गन्ने का उद्गम स्थान अर्थात ओरिजिन प्लेस किसे माना गया है। तो यार हाँ, अगर आपसे पूछा जाता है गन्ने का ओरिजिन प्लेस के बारे में, तो किसे माना गया है? न्यूगिनी को। किसे माना गया है? न्यूगिनी को माना गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात होता है कि गन्ने की प्रोडक्टिविटी, यार हाँ यहाँ पर एक वर्ड दे रखा है आपको प्रोडक्टिविटी अर्थात उत्पादकता के बारे में पूछा गया है, नोट उत्पादन के बारे में।
ठीक है, उत्पादकता और उत्पादन में अंतर होता है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि गन्ने की उत्पादकता किस राज्य में सर्वाधिक है, तो जल्दी से बताइए कि गन्ने की सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्टिविटी है किस राज्य में होती है? उत्तर प्रदेश में होती है, पश्चिम बंगाल में होती है, कर्नाटक में होती है या फिर तमिलनाडु में होती है। जल्दी से बताइए कि गन्ने की सबसे ज़्यादा उत्पादकता अर्थात प्रोडक्टिविटी सबसे ज़्यादा किस राज्य में होती है? उत्तर प्रदेश में होती है, पश्चिम बंगाल में होती है, कर्नाटक में होती है या फिर तमिलनाडु में होती है। जल्दी से बताइए कि गन्ने की उत्पादकता किस राज्य में सर्वाधिक होती है। तो यार हाँ, अगर बात की जाए उत्पादकता की या प्रोडक्टिविटी के बारे में, तो सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्टिविटी होती है इसकी, ये होती है तमिलनाडु में। कहाँ पर होती है गन्ने की सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिविटी? ये होती है तमिलनाडु में। और अगर बात की जाए प्रोडक्शन के बारे में, ठीक है, अगर बात की जाए प्रोडक्शन के बारे में तो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है इसका उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर होता है? उत्तर प्रदेश में। जबकि प्रोडक्टिविटी अर्थात यार हाँ इसकी उत्पादकता, गन्ने की उत्पादकता के बारे में अगर आपसे पूछा जाता है तो सबसे ज़्यादा उत्पादकता होती है तमिलनाडु में। और अगर बात की जाए प्रोडक्शन के बारे में अर्थात उत्पादन के बारे में, तो सबसे ज़्यादा इसका उत्पादन होता है उत्तर प्रदेश में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गन्ने का कृषि हर क्षेत्रफल और उत्पादन भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा है? जैसे कि हमने अभी बताया कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है गन्ने की उत्पादकता अर्थात सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्टिविटी होती है सबसे ज़्यादा होती है तमिलनाडु में। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है क्षेत्रफल उत्पादन में, तो यहाँ क्षेत्रफल और उत्पादन दोनों में ही प्रथम राज्य अर्थात किसे माना गया है? वो माना गया है उत्तर प्रदेश को। ठीक है, गन्ने का सर्वाधिक क्षेत्रफल और उत्पादन कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। और सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिविटी कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आपको आना वीडियो को एक लाइक और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और पास के बेल आइकन दबा देना, जिससे कि जब भी हमारे कोई नई वीडियो अपलोड की जाए तो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि गन्ने के टुकड़ों अर्थात यार जो शुगर केन के सेट्स होते हैं तो उन पर स्थायी जड़ें होती है। कौन सी होती है स्थायी जड़ें, ये आपको बताना है। तो जल्दी से बताइए कौन सी होती है स्थायी जड़ें? सेट होती है, सूट रूट्स होती है, प्रोप रूट्स होती है या फिर इनमें से सभी होती है। जल्दी से बताइए जो स्थायी जड़ें होती है शुगर केन सेट्स में वो कौन सी होती है? सेट रूट्स होती है, सूट रूट्स होती है, प्रोप रूट्स होती है या फिर ये सभी होती है। तो यार हाँ, अगर आपसे पूछा था स्थायी जड़ों के बारे में तो कौन सी होती है स्थायी जड़ें? सूट्स रूट्स होती है। कौन सी होती है? सूट रूट्स होते हैं। ये क्या होती है? स्थायी जड़ी मानी जाती है शुगर केन सेट्स में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि यार एक मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है कि गन्ने का इन्फ्लोरेंस अर्थात यार गन्ने का पुष्पक्रम किस नाम से जाना जाता है? एरो के नाम से, पेनिकल के नाम से, कैपिटुलम के नाम से या फिर रेसिमोस के नाम से। जल्दी से बताइए कि गन्ने का इन्फ्लोरेंस किस नाम से जाना जाता है? एरो के नाम से, पेनिकल के नाम से, कैपिटुलम के नाम से या फिर रेसिमोस के नाम से। जल्दी से बताएंगे कि गन्ने का पुष्पक्रम किस नाम से जाना जाता है? एरो के नाम से, पेनिकल के नाम से, कैपिटुलम के नाम से या फिर रेसिमोस के नाम से। तो यार हाँ, अगर आपसे पूछा जाता है गन्ने का इन्फ्लोरेंस तो इसे बोला जाता है एरो। ठीक है, ओपन पेनिकल इसका सेकंड नाम होता है। क्या होता है यार हाँ, एरो का ही सेकंड नाम क्या होता है? ओपन पेनिकल। ये आपने नहीं सुना होगा। तो यार हाँ, अगर पूछा जाता है एरो तो एरो का ही सेकंड नाम क्या होता है? ओपन पेनिकल के नाम से इसे जाना जाता है। ठीक है, और एरो आने के अर्थात पुष्पक्रम निकलने की जो गन्ने में क्रिया होती है तो इस संपूर्ण क्रिया को किस नाम से जाना जाता है? एरोइंग के नाम से। ठीक है, जो पुष्पक्रम निकलता है तो इसकी संपूर्ण किस जो क्रिया होती है इसी को नाम से जाना जाता है एरोइंग के नाम से।
ठीक है, सभी पॉइंट क्लियर है। याद रखना कि जो एरो होता है तो इसी को ओपन पेनिकल के नाम से जाना जाता है और ये दोनों क्या होता है, इन्फ्लोरेंस होते हैं गन्ने के। गन्ने का इन्फ्लोरेंस किस नाम से जाना जाता है, एरो, जिसका सेकंड नाम क्या होता है, ओपन पेनिकल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि गन्ने की बढ़वार के लिए अनुकूल टेम्परेचर कितना होता है। जल्दी से बताइए कि ऑप्टिमम टेम्परेचर कितना होता है गन्ने की ग्रोथ करने के लिए। पंद्रह से बीस होता है, बीस से पच्चीस होता है, छब्बीस से बत्तीस होता है या फिर बत्तीस से पैंतीस होता है। जल्दी से बताएंगे कि गन्ने की बढ़वार के लिए अनुकूल तापमान कितना चाहिए। पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, छब्बीस से बत्तीस और बत्तीस से पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान। जल्दी से बताइए कि ऑप्टिमम टेम्परेचर कितना रिक्वायरमेंट होता है गन्ने की ग्रोथ करने के लिए। तैयार रखना, अगर बात की जाए अनुकूल टेम्परेचर तो ये होता है छब्बीस से बत्तीस डिग्री। ठीक है, जो गन्ने की बढ़वार है तो इसके लिए आवश्यक होता है छब्बीस से बत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान रिक्वायरमेंट होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि अखिल भारतीय गन्ना अनुसंधान कार्यक्रम कब शुरू किया गया था। जल्दी से बताइए कि A I C R P on sugar cane कब शुरू किया गया था। जल्दी से बताएंगे उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ साठ में, उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में या फिर उन्नीस सौ पचासी से छियासी में। जल्दी से बताइए कि A I C R P on sugar cane कब स्टार्ट किया गया था। जल्दी से बताएंगे कि उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ साठ में, उन्नीस सौ सत्तर में या फिर उन्नीस सौ पचासी से छियासी में। तो यार हाँ, अगर बात की जाती है A I C R P sugar cane की तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सत्तर से इकहत्तर में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि अड़साली गन्ने की। अब यार हाँ, यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि अड़साली गन्ना पहले तो कितने यानी कितने समय का होता है। ठीक है, यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछता है कितने मंथ का होता है या फिर कितने सीजन का होता है। सीजन का तो क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, बल्कि मंथ का जरूर क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो अड़साली गन्ना होता है ये कितने मंथ का होता है, तो ये होता है अट्ठारह मंथ का। कितने होता है, अट्ठारह महीने का यार हाँ अड़साली गन्ना होता है। अब यहाँ पर आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अड़साली गन्ने की रोपाई कब की जाती है। जल्दी से बताइए कि इसकी रोपाई कब की जाती है। जुलाई से अगस्त के मध्य, जनवरी से फरवरी के मध्य, फरवरी से मार्च के मध्य या फिर अक्टूबर से नवंबर के मध्य। जल्दी से बताएंगे कि अड़साली जो गन्ना होता है तो इसकी रोपाई का समय क्या होता है। जुलाई से अगस्त के मध्य, जनवरी से फरवरी के मध्य, जनवरी से मार्च के मध्य या फिर अक्टूबर से नवंबर के मध्य। जल्दी से बताइए जो अड़साली गन्ना होता है अट्ठारह मंथ का होता है तो इसकी बुआई कब की जाती है, अर्थात इसकी रोपाई कब करनी चाहिए। तो इसकी की जाती है जुलाई से अगस्त के मध्य। कब की जाती है इसकी रोपाई? जुलाई से अगस्त के मध्य की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बनता है, आपसे एग्जाम में पूछा गया है कि उगाने के लिए गन्ने के शीर्ष भाग अर्थात यार टॉप पोर्शन का चयन करना चाहिए क्योंकि इसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अर्थात यार जो गन्ना होता है तो इसके ऊपरी पार्ट में, ठीक है, जो इसका टॉप पोर्शन होता है तो इसमें किसकी मात्रा अधिक पाई जाती है, इसलिए इसका चुनाव किया जाता है, ये आपको बताना है। तो जल्दी से बताइए कि जो टॉप पोर्शन होता है तो इसमें किसकी मात्रा अधिक पाई जाती है, सुक्रोज की पाई जाती है, ग्लूकोज की पाई जाती है, गैलेक्टोज की पाई जाती है या फिर माल्टोज की पाई जाती है। जल्दी से बताइए कि गन्ने का जो टॉप पोर्शन होता है तो इसमें किसकी प्रचुर मात्रा अर्थात अधिक मात्रा पाई जाती है, सुक्रोज की पाई जाती है, ग्लूकोज की पाई जाती है, गैलेक्टोज की पाई जाती है, फिर माल्टोज की पाई जाती है। जल्दी से बताइए किसकी मात्रा अधिक पाई जाती है, सुक्रोज की, ग्लूकोज की, गैलेक्टोज की या फिर माल्टोज की।
तो यार हाँ अगर बात की जाती है गन्ने की शीर्ष भाग अर्थात टॉप पोर्शन में, तो ये होता है ग्लूकोज। ठीक है, ग्लूकोज की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है, इसलिए यार हाँ इसका चयन किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये भी एक अच्छा क्वेश्चन बनता है कि गन्ने में शुगर ट्रांसलोकेशन के द्वारा अर्थात शुगर का स्थानांतरण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक होता है। शुगर के ट्रांसलोकेशन अर्थात यार इसका स्थानांतरण करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है, फास्फोरस की, पोटेशियम की, बोरॉन की या फिर मोलिब्डेनम की। जल्दी से बताएंगे कि गन्ने में शुगर ट्रांसलोकेशन अर्थात यार हाँ जो शुगर का शर्करा होती है तो इसका स्थानांतरण किसके द्वारा किया जाता है, फास्फोरस के द्वारा, पोटाश के द्वारा, बोरॉन के द्वारा या फिर मोलिब्डेनम के द्वारा। तो यार हाँ अगर बात की जाती है शुगर ट्रांसलोकेशन के लिए तो ये क्रिया की जाती है पोटेशियम के द्वारा। किसके द्वारा की जाती है, पोटाश के द्वारा। ठीक है, शुगर का ट्रांसलोकेशन अर्थात यार हाँ शुगर का जो स्थानांतरण किया जाता है ये किया जाता है पोटेशियम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि गन्ने की वृद्धि की कौन सी अवस्था सिंचाई के लिए सबसे ज़्यादा क्रांतिक अवस्था मानी जाती है। यार एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि आपसे पूछा जाता है गन्ने की जो क्रिटिकल स्टेज होती है, सिंचाई की जो क्रिटिकल स्टेज मानी जाती है वो किसे माना जाता है। तो यार हाँ डायरेक्ट इस क्वेश्चन को आप ध्यान रखना कि अगर पूछा जाता है यार क्रिटिकल स्टेज के बारे में गन्ने की, तो गन्ने की जो क्रिटिकल स्टेज होती है ये होती है ग्रांड फेज। इसको आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग देख लीजिए पहले, ऐसे समझ आएगा नहीं आपके। तो यहाँ पर आप देख लीजिए अंकुरण, grand growth phase, formative stage और एक होती है पकने की अवस्था। और क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था, क्या पूछा गया था कि सबसे ज़्यादा जो क्रिटिकल स्टेज मानी गई है सिंचाई की वो कौन सी है। तो इसके अकॉर्डिंग आप राइट आंसर देख सकते हो कि अंकुरण होती है, ग्रैंड ग्रोथ फेज होती है, फॉर्मेटिव स्टेज होती है, फिर होती है पकने की अवस्था। तो यार अगर बात की जाती है क्रिटिकल स्टेज की तो कौन सी मानी जाती है, फॉर्मेटिव स्टेज। ठीक है, गन्ने की जो क्रिटिकल स्टेज मानी जाती है ये मानी जाती है फॉर्मेटिव स्टेज को मानी जाती है, जो कि यार 120 से 160 दिन बाद में निकलती है। कितने दिन बाद में निकलती है, उनकी रोपण करने के बाद रखना 120 से 160 दिन बाद में निकलती है। ठीक है, सभी पॉइंट क्लियर और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि गन्ने की रोपाई के कितने माह तक, गन्ने की रोपाई के कितने माह तक गन्ने की फसल में खरपतवार स्पर्धा बनी रहती है। याद रखना सबसे ज़्यादा जो अटैक होता है खरपतवार का वो कितने समय तक होता है। तो यार हाँ अगर बात की जाए तो गन्ने की रोपाई के कितने माह तक, तो पहले आप बता दीजिए जल्दी से कि कितने समय तक खरपतवार स्पर्धा बनी रहती है, दो महीने के लिए, चार महीने के लिए, पाँच महीने के लिए या फिर छः महीने के लिए। जल्दी से बताएंगे कि खरपतवार स्पर्धा सबसे ज़्यादा कब होती है, दो महीने तक, चार महीने तक, पाँच महीने तक या फिर छः महीने तक। तो यार हाँ इसका राइट आंसर होता है चार महीने तक। कब होती है यार रखना कि गन्ने की जब रोपाई की जाती है तो इसकी शुरुआती चार शुरुआती जो चार माह होते हैं तो इसमें यार हाँ खरपतवार का जो स्पर्धा होती है वो सबसे अधिक होती है, उसके बाद में थोड़े से घटती जाती है ये परसेंटेज मात्रा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि गन्ने की फसल में खरपतवार नियंत्रण के लिए कौन से खरपतवारनाशी का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आपको बताना है यहाँ पर वीडीसाइड के प्रयोग के बारे में। तो गन्ने की फसल में किस वीडीसाइड का प्रयोग किया जाता है, जल्दी से बताएंगे कि सिमेजिन का प्रयोग किया जाता है, एटाजिन का प्रयोग किया जाता है, एलाक्लोर का प्रयोग किया जाता है, फिर इन सभी का प्रयोग किया जाता है। जल्दी से बताएंगे कि गन्ने की फसल में खरपतवार नियंत्रण अर्थात यार वीडीसाइड के लिए किसका प्रयोग करते हैं, सिमेजिन का, एटाजिन का, एलाक्लोर का या फिर इन सभी का।
तो यार हाँ अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है गन्ने की फसल में, तो गन्ने की फसल में यार खरपतवार को नियंत्रण किया जाता है इन सभी के द्वारा, एट्राजिन के द्वारा भी किया जाता है, सिमेजिर के द्वारा भी किया जाता है और एलाक्लोर के द्वारा भी किया जाता है। ठीक है, इन सभी को याद रखना वीडीसाइड के तौर पर किया जाता है प्रयोग किसमें, गन्ने में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि यार एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है कि गन्ने का सबसे भयंकर रोग अर्थात यार का मोस्ट सीरियस डिजीज कौन सी होती है। पहले आप ऑप्शंस देख लीजिए, उनके अकॉर्डिंग आपको कमेंट करना है राइट आंसर का। जल्दी से बताएंगे कि गन्ने का सबसे भयंकर रोग अर्थात यार most serious disease of sugar cane कौन सी मानी जाती है। रेड स्ट्रिप को माना जाता है, रेड रोट को माना जाता है, विल्ट को माना जाता है या फिर स्मट को माना जाता है। जल्दी से बताएंगे कि गन्ने का सबसे भयंकर रोग किसे माना जाता है। रेड स्ट्रिप को माना जाता है, रेड रोट को माना जाता है, विल्ट को माना जाता है, फिर स्मट को माना जाता है। तो कौन सा होता है आपको पता होगा, रेड रोट होता है। ठीक है, गन्ने का जो सबसे भयंकर रोग होता है वो कौन सा होता है, रेड रोट होता है। और इसका कोजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है, इसका रोग कारक क्या होता है, इसका रोग कारक होता है कोलेटोट्राइकम फाल्केटम। क्या होता है, कोलेटोट्राइकम फाल्केटम होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि एक हेक्टेयर भूमि में गन्ना रोपण के लिए कितने सेट्स अर्थात कितने बर्ड्स का प्रयोग किया जाता है, उनकी आवश्यकता कितनी होती है, ये आपको बताना है। जो इसकी जो सीड रेट रखी जाती है, सबसे पहले आपको याद रखना है कि जो इसकी सीड रेट रखी जाती है ये रखी जाती है टुकड़ों में। किसमें रखी जाती है, सेट्स अर्थात टुकड़ों में रखी जाती है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया इसकी सीड रेट होती क्या है, तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार होती है, पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार होती है, चालीस हज़ार से पचास हज़ार होती है या फिर चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार होती है। जल्दी से बताएंगे कि गन्ने की सीड रेट क्या रखी जाती है प्रति हेक्टेयर। जल्दी से बताइए कि तीस से पैंतीस हज़ार, पैंतीस से चालीस हज़ार, चालीस से पैंतालीस हज़ार या फिर पचास से पचपन हज़ार। जल्दी से बताइए कि इसकी सीड रेट क्या रखी जाती है। पहले ही हमने बता दिया है कि इसकी सीड रेट रखी जाती है टुकड़ों में। किस में रखी जाती है, सेट्स अर्थात टुकड़ों में रखी जाती है। तो जल्दी से बताइए कि इसका राइट आंसर किसे माना जाएगा। तो यार हाँ, इसकी जो सीड रेट रखी जाती है अर्थात यार प्रति हेक्टेयर जो सेट्स अर्थात टुकड़ों की आवश्यकता होती है वो होती है पैंतीस से चालीस हज़ार की। ठीक है, पैंतीस से चालीस हज़ार टुकड़ों की आवश्यकता होती है प्रति हेक्टेयर गन्ने को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे पूछा गया कि गन्ना रोपाई अर्थात यार गन्ना की जो रोपण विधि होती है नाली विधि, तो ये भारत के किस क्षेत्र में प्रचलित की जाती है। अर्थात यार ट्रेंच मेथड को सबसे ज़्यादा कहाँ पर लिया जाता है, उत्तरी भारत में लिया जाता है, पश्चिमी भारत में लिया जाता है, तटीय क्षेत्रों में लिया जाता है या फिर जलमग्न क्षेत्रों में लिया जाता है। जल्दी से बताएंगे कि जो ट्रेंच मेथड होता है रोपाई का, तो इसको सबसे ज़्यादा कहाँ पर अप्लाई किया जाता है, उत्तरी भारत में, पश्चिमी भारत में, तटीय क्षेत्रों में या फिर जलमग्न क्षेत्रों में। जल्दी से बताएंगे कि जो ट्रेंच मेथड होता है इसको सबसे ज़्यादा कहाँ पर अप्लाई किया जाता है। तो यार कहाँ अगर बात की जाए ट्रेंच मेथड की, तो इसको सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है तटीय क्षेत्रों में। कहाँ पर किया जाता है, तटीय क्षेत्रों में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहने वाला है कि गन्ने की फसल में अधिक नाइट्रोजन देने से गन्ने के रस में शर्करा की मात्रा पर क्या प्रभाव पड़ता है। क्वेश्चन को दोबारा से पढ़ लीजिए कि गन्ने की फसल में अधिक नाइट्रोजन देने से गन्ने के रस की जो शर्करा होती है तो इसकी मात्रा पर क्या इफेक्ट पड़ता है, ये घट जाती है, बढ़ जाती है या फिर स्थिर रहती है, फिर इनमें से कोई सा भी प्रकार का इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो यार हाँ, अगर कभी भी, ठीक है, कभी भी अगर मान लीजिए आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अधिक नाइट्रोजन देने से क्या प्रभाव पड़ता है, तो इससे क्या होता है, शर्करा घट जाती है। क्या हो जाती है, शर्करा घट जाती है। और अधिक नाइट्रोजन देने से यार हाँ पायरिला का, ठीक है, एक कीट होता है पायरिला, तो इसका प्रकोप भी बढ़ जाता है। क्या हो जाता है, पायरिला का प्रकोप भी बढ़ जाता है। इसके साथ साथ जो शर्करा होती है तो इसकी मात्रा घट जाती है अर्थात कम हो जाती है।
ठीक, तो आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके जरूर बताइए, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको करना है वीडियो को एक लाइक और इस वीडियो करना है अपने दोस्तों के साथ शेयर। क्या करना है, इस वीडियो करना है दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को लीजिए सब्सक्राइब। मिलता है नेक्स्ट टाइम जब तक लीजिए हिंद, जय Bharat, bye bye, take care, good night.